स्वागत आप सभी का आपके अपने YouTube channel postal ABC पर। आज की वीडियो में PA\SA के एग्ज़ाम के लिए इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस करने शुरू करेंगे और जितने भी क्वेश्चंस हम करेंगे बार बार एग्ज़ाम्स में पूछे जाने वाले क्वेश्चंस हैं, तो अगर आप इनको अच्छे से करते हैं आगे आने वाले एग्ज़ाम्स में भी आपको ये क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे। साथ में क्वेश्चंस मैं बोलूँगा, ऑप्शंस भी आपके सामने होंगी, तो क्वेश्चन जब मैं बोलूँगा उसके बाद आप वीडियो को रोक सकते हैं, रोक कर अपना आंसर सोच सकते हैं और फिर मेरे द्वारा बताए गए आंसर के साथ उसको टैली कर सकते हैं। तो इससे क्या हो जाएगा, अच्छे से आपका रिवीजन हो जाएगा। दूसरी बात, अगर आप इन इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बने बनाए नोट्स लेना चाहते हैं तो क्वेश्चन ओशियन बुक आपको मिल जाएगी, इसमें ये सभी क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएंगे। तो इसमें 5000 के करीब इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस रहने वाले हैं। इसमें भी क्वेश्चन एमसीक्यू फॉर्मेट में रहेंगे, तो प्रैक्टिस करने के लिए इससे बेहतर बुक आपको नहीं मिलेगी। बाकी GDS to MTS book आपको मिल जाएगी, 2 सालों के क्वेश्चन पेपर्स के साथ PA\SA की बुक मिल जाएगी, 2023 के फुली सॉल्ड PA\SA के क्वेश्चन पेपर्स आपको मिल जाएंगे, postman मेल गार्ड की बुक मिल जाएगी। तो इसके लिए आप हमें 8627096166 के ऊपर मैसेज कर सकते हैं। अब ये मत समझना कि ये क्वेश्चन केवल PA\SA के लिए हैं, जो postman की तैयारी कर रहे हैं, MTS की तैयारी कर रहे हैं, पीओ गाइड पार्ट 1 में जितने भी हम इम्पोर्टेंट क्वेश्चन करेंगे PA\SA के एग्ज़ाम के लिए वो आपने ज़रूर कर लेने हैं, जो postman और पीए की, postman और MTS की तैयारी कर रहे हैं। क्योंकि अभी आपने क्वेश्चन पेपर्स की अगर सीरीज़ जो की है उसमें देखा होगा कि MTS या postman के एग्ज़ाम में भी पीए के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो हम बार-बार करते हैं वो पूछे जाते हैं। तो आपने ये क्वेश्चन अच्छे से कर लेने हैं, कम से कम पीओ गाइड पार्ट 1 आपको कर लेना है। इसके अलावा प्रोडक्ट एंड सर्विसेज जो है वो सबके लिए कॉमन रहती हैं, तो वो भी आपने कर लेनी है। बाकी चाहे आप रहने दीजिए, पीए की तैयारी करने वालों ने सभी क्वेश्चंस को अच्छे से ज़रूर करना है। लेकिन किसी भी क्वेश्चन में अगर आपको डाउट हो या ऐसा लगे कि कोई भी क्वेश्चन और इम्पोर्टेंट है जिसके बारे में नहीं बताया गया है, तो कमेंट सेक्शन में आप उस चीज़ के बारे में ज़रूर बताएं, हम उन क्वेश्चंस को भी कवर करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन बोलने के बाद आप वीडियो को रोक सकते हैं, ऑप्शंस आपके सामने और आंसर आप अपना सोच सकते हैं, इससे अच्छे से रिवीजन होता है। The Union Territory of Pondicherry comes under which circle's administrative control? अब कोई भी क्वेश्चन ऐसा नहीं है जो प्रीवियस ईयर के एग्जाम्स में आपको देखने को ना मिला हो। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, सभी अच्छे से करने हैं। केंद्र शासित प्रदेश पौंडीचेरी किस सर्कल के प्रशासनिक नियंत्रण में आता है? तो अगर आपने क्लासेस हमारे से ली हैं तो वहाँ पे मैं ट्रिक्स ज़रूर बताता हूँ, क्योंकि जब भी हम एग्ज़ाम में बैठते हैं तो हमें याद किया हुआ कई बार भूल जाता है, लेकिन कोई चीज़ जो हमने ट्रिक के साथ याद की हो वो हमें नहीं भूलती। तो इसके लिए आपने एक ट्रिक याद रखनी है, टीपी।
टी पी का क्या अर्थ हो जाएगा? यहाँ पे पौंडीचेरी के बारे में पूछा है तो पी से पौंडीचेरी हो जाएगा और टी से हो जाएगा तमिलनाडु, यानी कि क्या आ जाएगा आंसर आपके पास? तमिलनाडु आ जाएगा। तो तमिलनाडु डाक सर्कल जो है उसके अंडर केंद्र शासित प्रदेश पौंडीचेरी भी आता है। कई बार क्वेश्चन इस तरह से भी पूछे जाते हैं कि जो तमिलनाडु सर्कल है उसमें कितने राज्य या केंद्र शासित प्रदेश आते हैं, तो कितने आएंगे? दो। इसमें एक राज्य आ जाएगा, एक केंद्र शासित प्रदेश आ जाएगा। तो तमिलनाडु डाक सर्कल में तमिलनाडु राज्य और साथ में केंद्र शासित प्रदेश पौंडीचेरी आ जाएगा। तो टी पी से आप इसको याद रख सकते हैं। सेकंड क्वेश्चन है, Sikkim comes under the administrative jurisdiction of which circle? Sikkim किस सर्कल के प्रशासनिक अधिकार क्षेत्र में आता है? करेक्ट आंसर इसका क्या आ जाएगा आपके पास? सी आ जाएगा। अब इसको याद रखने की क्या ट्रिक है? डब्ल्यू ए एस। डब्ल्यू से क्या हो जाएगा आपके पास? अब हमसे क्या पूछा गया है? सिक्किम। एस से क्या हो जाएगा? सिक्किम। डब्ल्यू से क्या हो जाएगा? वेस्ट बंगाल। और ए से हो जाएगा अंडमान निकोबार। यानी कि वेस्ट बंगाल सर्कल में कितने राज्य और केंद्र शासित प्रदेश आते हैं, याद रखना है तीन। वेस्ट बंगाल, ठीक है, एक राज्य इसमें आ जाएगा, अंडमान निकोबार एक आपके पास ये आ जाएगा, ठीक है, और उसके बाद सिक्किम आ जाएगा। यानी कि इसमें दो राज्य आ जाएंगे और एक केंद्र शासित प्रदेश आ जाएगा। तो इसकी ट्रिक क्या है? डब्ल्यू ए एस। डब्ल्यू से वेस्ट बंगाल, ए से अंडमान निकोबार और एस से आ जाएगा सिक्किम। तो सिक्किम जो है वेस्ट बंगाल डाक सर्कल के अंतर्गत आता है। The Union Territory of Andaman and Nicobar Island comes under the administrative control of which circle? केंद्र शासित प्रदेश अंडमान और निकोबार द्वीप समूह किस सर्कल के प्रशासनिक अधिकार क्षेत्र में आता है? तो जैसे मैंने अभी बताया, इसके लिए ट्रिक आपको याद रखनी है डब्ल्यू ए एस। डब्ल्यू से क्या आ जाएगा? वेस्ट बंगाल। ए से क्या हो जाएगा? अंडमान निकोबार। एस से क्या हो जाएगा? सिक्किम हो जाएगा। तो हमसे पूछा गया है अंडमान एंड निकोबार आइसलैंड जो है वो किस डाक सर्कल के अंतर्गत आता है? करेक्ट आंसर आपके पास ए आ जाएगा, West Bengal. Jurisdiction of Gujarat circle is, Gujarat circle का अधिकार क्षेत्र क्या है? तो इसके लिए आपने ट्रिक याद रखनी है डी डी जी। तो यहाँ पे आप पोस्ट ऑफिस में पढ़ते भी हैं D G director general, deputy director general, तो उसी से आपने याद रखना है डी डी जी। इसमें क्या क्या आ जाएगा? डी से आ जाएगा दमन और दी, डी से आ जाएगा दादरा और नगर हवेली, और जी से आ जाएगा गुजरात। यानी कि गुजरात पोस्टल सर्कल में एक राज्य आता है और दो केंद्र शासित प्रदेश आते हैं, यानी कि डी ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी, गुजरात, दमन एंड दी, दादरा नगर हवेली।
The working of all post offices under postal divisions is directly controlled by whom? Postal डिवीजनों के तहत सभी डाकघरों का कामकाज सीधे किसके द्वारा नियंत्रित किया जाता है? करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा? डी आ जाएगा। कौन नियंत्रित करता है? जो भी पोस्टल डिविजनल हेड होगा, यानी कि सुपरिटेंडेंट या सीनियर सुपरिटेंडेंट ऑफ पोस्ट, तो डी ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी। Circle caters to the postal communication needs of the armed forces is called as which of the following? एक सर्कल जो सशस्त्र बलों की डाक संचार ज़रूरतों को पूरा करता है उसे हम क्या कहते हैं? तो क्या कहेंगे उसको? बेस सर्कल कहते हैं। ठीक है, टोटल 23 सर्कल्स हैं, लेकिन उसके अलावा एक और सर्कल है जिसे हम बेस सर्कल कहते हैं, सशस्त्र बलों की डाक संचार ज़रूरतों को पूरा करता है। Number of postal circles in India is, Bharat में कितने डाक सर्कल हैं? करेक्ट आंसर आपके पास डी आ जाएगा, टोटल 23 सर्कल हैं। इसके अलावा एक बेस सर्कल है, लेकिन आप 23 प्लस 1 नहीं करेंगे, 23 सर्कल हैं, उसके अलावा एक बेस सर्कल है वो अलग से है। The postal department is under the administrative control of, डाक विभाग किसके प्रशासनिक नियंत्रण में है? तो इसका करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा? Director general post new Delhi, महानिदेशक डाक नई दिल्ली के प्रशासनिक नियंत्रण में है। तो ध्यान रखना, आपसे क्वेश्चन में क्या पूछा गया, आगे के पास क्वेश्चन आएंगे तो कन्फ्यूज़न होती है। प्रशासनिक नियंत्रण या एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल जो है वो डायरेक्टर जनरल न्यू दिल्ली के पास है। डी ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी। Who is the chairman of the postal service board? डाक सेवा बोर्ड के अध्यक्ष कौन हैं? तो इसका करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा? डाक सेवा बोर्ड जो है उसको निदेशालय के एक वरिष्ठ कर्मचारी अधिकारी द्वारा बोर्ड सचिव के रूप में सहायता दी जाती है, secretary of department of post के रूप में सहायता दी जाती है। सी ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी। तो postal service board is assisted by the senior staff officer of the directorate as secretary to the board, यानी कि secretary of department of post जो है वो क्या करते हैं, पोस्टल सर्विस बोर्ड के चेयरमैन के रूप में कार्य करते हैं। सी ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी। Which of the following is called as the apex management body of the Department of Post? निम्नलिखित में से किसे डाक विभाग का शीर्ष प्रबंधन निकाय कहा जाता है? करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? डी आ जाएगा, पोस्टल सर्विस बोर्ड को, डाक सेवा बोर्ड को डाक विभाग का शीर्ष प्रबंधन निकाय कहा जाता है। आगे चलते हैं, P S B stands for, P S B का क्या अर्थ है? करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? डी आ जाएगा, postal service board.
How many members are there in PSB? Postal service board में कितने सदस्य होते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर आपके पास सी आ जाएगा। पोस्टल सर्विस बोर्ड में छः सदस्य होते हैं। छः सदस्य कौन कौन से होते हैं? तो इसके लिए आपने ट्रिक याद रखनी है, triple P O T V, personnel planning P L I, triple P O T V से क्या आ जाएगा? Operations, technology, banking and equity. तो ये आपने इस तरह से याद रख लेने हैं। तो पोस्टल सर्विस बोर्ड में छः सदस्य हैं, triple P O T V. Postal service board comprises how many chairman? डाक सेवा बोर्ड में कितने अध्यक्ष होते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? ए आ जाएगा। पोस्टल सर्विस बोर्ड में एक चेयरमैन होता है और कितने सदस्य होते हैं? छः सदस्य होते हैं। Postal service board comprises of, postal service board में कौन शामिल होता है? तो जैसे हमने पीछे दो क्वेश्चंस किए उसका कंबाइंड ये क्वेश्चन है कि पोस्टल सर्विस बोर्ड में एक चेयरमैन और छः सदस्य होते हैं। बी ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी। Which of the following is not a portfolio of postal service board? निम्नलिखित में से कौन सा डाक सेवा बोर्ड का पोर्टफोलियो नहीं है, इनके पोस्टल सर्विस बोर्ड का हिस्सा नहीं है? तो जैसे हमने बात की इसमें छः सदस्य हैं, कैसे याद रखने हैं? Triple P O T V, personnel planning P L I, operations technology banking and equity. अब इसमें से कौन सा नहीं आया आपके पास? तो डी ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी। इन्वेस्टमेंट जो है पोस्टल सर्विस बोर्ड का हिस्सा नहीं है, तो डी ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी। Who amongst the following is the permanent invitee to the Postal Service Board? निम्नलिखित में से कौन पोस्टल सर्विस बोर्ड में स्थायी आमंत्रित व्यक्ति है? तो इसका करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा? टोटल अगर परमानेंट इनवाइटीज की बात करें तो वो दो हैं, और दो कौन कौन से हैं? एक आपके पास एडिशनल सेक्रेटरी और दूसरा आ जाएगा फाइनेंशियल एडवाइजर। ठीक है, कैसे आ जाएगा? ए एस एफ ए आपने याद रखना है। क्या आ जाएगा? एडिशनल सेक्रेटरी और दूसरा आ जाएगा फाइनेंशियल एडवाइजर। तो सिक्सटीन्थ की आपके पास सी ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी। तो क्वेश्चन के साथ मैं ऑप्शंस भी दिखा रहा हूँ, तो आप ज़रूर उसको क्वेश्चन को देखने के बाद वीडियो को रोकें, अपना आंसर सोचें, तभी आपका रिवीजन अच्छे से होगा। The Postal Service Board is assisted by the senior staff officer of the directorate as. डाक सेवा बोर्ड को निदेशालय के एक वरिष्ठ कर्मचारी अधिकारी द्वारा किस रूप में सहायता प्रदान की जाती है? तो मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया, बोर्ड सचिव के रूप में सहायता प्रदान की जाती है, सेक्रेटरी टू दी बोर्ड के रूप में सहायता प्रदान की जाती है।
Who amongst the following provides necessary functional support for the board at the headquarters? Board के लिए मुख्यालय में आवश्यक कार्यात्मक सहायता कौन प्रदान करता है? तो कौन प्रदान करता है इसमें आपने याद रखना तीन प्रदान करते हैं। उसमें एक आपके पास डीडीजी डिप्टी डायरेक्टर जनरल, दूसरा डायरेक्टर जनरल और तीसरा आ जाएगा असिस्टेंट डायरेक्टर जनरल। ये तीनों क्या करते हैं, बोर्ड के लिए हेडक्वार्टर में जो भी आवश्यक कार्यात्मक सहायता होती है वो प्रदान करते हैं। बी ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी। आगे चलते हैं, the union territory of Daman and Diu is under the administrative control of. Daman और दीव केंद्र शासित प्रदेश किसके प्रशासनिक नियंत्रण में आते हैं? तो जैसे मैंने अभी आपको एक ट्रिक बताई थी, क्या बताया था, डी डी जी करके आपने याद रखना है। दमन एंड दीव इसमें आ जाएगा, दादरा नगर हवेली इसमें आ जाएगा और जी से क्या हो जाएगा, गुजरात, यानी कि गुजरात पोस्टल सर्कल के अंडर आता है। डी ऑप्शन आपके पास करेक्ट आ जाएगी। Where the 56 APO and 99 APO is located. 56 APO और 99 APO कहाँ पर स्थित है? करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा? 56 APO कहाँ पे स्थित है? न्यू दिल्ली में। और 99 APO कहाँ पर स्थित है? कोलकाता में। ए ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी। The Union Territory of Lakshadweep is under the administrative control of. केंद्र शासित प्रदेश लक्षद्वीप किसके प्रशासनिक नियंत्रण में है? तो ट्वेंटी फर्स्ट की बी ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी, केरला सर्कल के अंडर आता है। इसको कैसे आप याद रखेंगे? के एल राहुल, अगर आप क्रिकेट देखते हैं तो उसमें भी आता है के एल राहुल, उसके नाम से इसको याद रख सकते हैं। के से केरला, एल से क्या आ जाएगा, लक्षद्वीप आ जाएगा। तो ट्वेंटी फर्स्ट की बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगी। The state of Goa is under the administrative control of. Goa राज्य किसके प्रशासनिक नियंत्रण में है? तो इसका करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? बी आ जाएगा, महाराष्ट्र। अब इसको आपने कैसे याद रखना है? जी एम। क्या शॉर्ट टर्म में हम गुड मॉर्निंग को कैसे बोलते हैं? जी एम करके। तो जी से क्या आ जाएगा आपके पास? गोवा। एम से क्या आ जाएगा? महाराष्ट्र। तो ये आपने इस तरह से याद रख लेना है। North East postal circle includes how many states? उत्तर पूर्वी डाक सर्कल में कितने राज्य शामिल हैं? ट्वेंटी थर्ड की बी ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी। इसमें टोटल छः राज्य हैं। उत्तर पूर्वी डाक सर्कल में छः राज्य हैं। छः राज्य कौन कौन से हैं? मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, यानी कि ट्रिपल एम, उसके बाद ए टी एन, ठीक है, triple M A T N करके आप इसको याद रखेंगे। मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश, त्रिपुरा और नागालैंड, ये छह राज्य उत्तर पूर्वी डाक सर्कल में आते हैं।
Which of the following is not the part of North Eastern Postal Circle? निम्नलिखित में से कौन उत्तर पूर्वी पोस्टल सर्कल का हिस्सा नहीं है? तो मैंने आपको बताया triple M A T N, इस तरह से आपने याद रख लेना है। मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश, त्रिपुरा और नागालैंड। तो कौन सा इसमें नहीं आया? करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? 24 का बी आ जाएगा, आसाम जो है इसका हिस्सा नहीं है। ए से क्या है? अरुणाचल प्रदेश है, बी ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी। The Union Territory of Chandigarh is under the administrative control of, केंद्र शासित प्रदेश चंडीगढ़ किसके प्रशासनिक नियंत्रण में है? 25 की करेक्ट आंसर क्या आ जाएगी? पी सी करके आप इसको याद रखेंगे। पी से पंजाब, सी से क्या आ जाएगा? चंडीगढ़ आ जाएगा। यानी कि चंडीगढ़ जो है ये पंजाब पोस्टल सर्कल के अंतर्गत आता है। 25 की ए ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, the base circle is headed by whom? Base circle का नेतृत्व किसके द्वारा किया जाता है? करेक्ट आंसर ए आ जाएगा। बेस सर्कल किसके लिए होते हैं? सशस्त्र बलों की डाक संचार आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए होते हैं और इनका हेड होता है additional director general APS। What is the rank of the additional director general APS, यानी कि बेस सर्कल जिसके द्वारा हेड किए जाते हैं वो कौन हो जाएगा? एडिशनल डायरेक्टर जनरल एपीएस हो जाएगा। और उसका रैंक कौन सा होता है? करेक्ट आंसर आपके पास ये आ जाएगा मेजर जनरल का। What percent of the other ranks of the APS are also drawn from the Department of Post and the remaining personnel are recruited from Army? Army postal service के अन्य रैंकों का कितना प्रतिशत डाक विभाग से लिया जाएगा? एक तो मेजर जनरल हो जाएगा, इसके अलावा एपीएस में के जो अन्य रैंक होते हैं उसमें कितने प्रतिशत कर्मचारी डाक विभाग से लिए जाते हैं? 28 की सही ऑप्शन आपके पास भी आ जाएगी। 75% लाए जाते हैं डाक विभाग से, बाकी 25% सेना के द्वारा भर्ती किए जाते हैं। बी ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी। The officer cadre of the Army Postal Service comprises officers on deputation from the post. सेना डाक सेवा के अधिकारी संवर्ग में किन पदों से प्रतिनियुक्ति पर अधिकारी शामिल किए जाते हैं? करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा? बी आ जाएगा, सिविल पोस्ट से किए जाते हैं। Headquarter of Telangana postal circle is at, Telangana circle का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? हैदराबाद सिटी में स्थित है। सी ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी।
Headquarter of Andhra Pradesh postal circle is at, Andhra Pradesh डाक सर्कल का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? थर्टी फर्स्ट की डी ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी, विजयवाड़ा में स्थित है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Headquarter of Assam postal circle is at, Assam डाक सर्कल का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? असम का आ जाएगा गुवाहाटी में, बी ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी। Headquarter of Haryana postal circle is at, Haryana डाक सर्कल का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? करेक्ट आंसर आपके पास ए आ जाएगा, अंबाला कैंट में है। ध्यान रखना कई बार अंबाला और अंबाला कैंट दो ऑप्शंस दी होती हैं, अंबाला कैंट आपने याद रख लेना है। Headquarter of north eastern postal circle is at, उत्तर पूर्वी डाक सर्कल का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? थर्टी फोर की सी ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी। अभी थोड़ी देर पहले हमने क्वेश्चन किया था कि नॉर्थ ईस्ट पोस्टल सर्कल में टोटल कितने राज्य आते हैं? छह राज्य आते हैं, triple M A T N, इसको इस तरह से याद रखना है, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश, त्रिपुरा और नागालैंड। तो इन सभी राज्यों के अगर हम बात करें सर्कल हेडक्वार्टर की, यानी कि डाक सर्कल का जो मुख्यालय है वो कहाँ पर है? शिलोंग में है। यानी कि किसी भी राज्य के लिए अगर पूछा जाएगा कि इसका सर्कल हेडक्वार्टर कहाँ पे है, शिलोंग में आ जाएगा। कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है जैसे कि अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश का जो पोस्टल सर्कल का हेडक्वार्टर है वो कहाँ पर स्थित है? शिलोंग में है, क्योंकि ये उत्तर पूर्वी डाक सर्कल में आता है। तो उत्तर पूर्वी डाक सर्कल के जो छह राज्य हैं उन सभी का हेडक्वार्टर कहाँ पे स्थित है? शिलोंग में स्थित है। C E P T is located at, C E P T कहाँ पर स्थित है? थर्टी फाइव की ए ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी, मैसूर में। Who is the head of the postal circle? Postal circle जो है उसका प्रमुख कौन होता है? थर्टी सिक्स की करेक्ट ऑप्शन आपके पास सी आ जाएगी, C P M G, chief post master general होता है। तो सबसे पहले क्या होते हैं? पोस्टल सर्कल, फिर पोस्टल रीजन्स इसके अंदर आते हैं, अलग अलग पोस्टल रीजन्स होते हैं, उसके अंदर डिविजन्स होते हैं। डिवीज़न भी दो तरह के होते हैं, आर एम एस डिवीज़न होते हैं, कुछ पोस्टल डिवीज़न होते हैं, उसके आगे उनके सब डिवीज़न्स होते हैं। तो सर्कल जो होते हैं उनका हेड पोस्ट मास्टर जनरल होता है। Where is R A K N P A is located? R A K N P A कहाँ पर स्थित है? थर्टी सेवन की करेक्ट ऑप्शन आपके पास सी आ जाएगी, गाजियाबाद उत्तर प्रदेश में। Who is the head of the postal region? डाक रीजन का प्रमुख कौन होता है? तो थर्टी एट की करेक्ट ऑप्शन आपके पास क्या आ जाएगी? बी आ जाएगी, पोस्ट मास्टर जनरल होता है। जिस तरह से आपके सर्कल होते हैं उनका हेड रहेगा चीफ पोस्ट मास्टर जनरल, फिर उसके अंडर पोस्टल रीजन आते हैं जिनका हेड पोस्ट मास्टर जनरल होता है।
What is the full form of C E P T? C E P T की फुल फॉर्म क्या हो जाएगी? तो इसका करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा? Centre for excellence in postal technology. क्या centre for excellence in postal technology, B option correct होगी। The director general posts में आल्सो वर्क्स एज, महानिदेशक डाक अन्य किस रूप में भी कार्य कर सकता है? करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा? वो किस रूप में? पोस्टल सर्विस बोर्ड के चेयरमैन के रूप में और सेक्रेटरी ऑफ डीओपी के रूप में भी काम कर सकता है। ज़रूरी नहीं करेगा लेकिन इस रूप में भी वो कार्य कर सकता है। तो इसका करेक्ट आंसर आपके पास क्या आ जाएगा? सी आ जाएगा। Where is the one C V P O is located? One C V P O कहाँ पर स्थित है? करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा? डी आ जाएगा, one C V P O New Delhi में स्थित है। How many army post offices are India? Bharat में कितने सेना डाकघर हैं? फोर्टी सेकेंड की बी ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी। अगर पूछा जाए बेस सर्कल कितने हैं तो से केवल एक ही बेस सर्कल है, लेकिन आर्मी पोस्ट ऑफिसेज पूछे जाएं तो टोटल दो आर्मी पोस्ट ऑफिसेज हैं, वन सी वी पी ओ और दूसरा टू सी वी पी ओ, एक नई दिल्ली में है, दूसरा कोलकाता में है। The department of post is headed by the, डाक विभाग का नेतृत्व किसके द्वारा किया जाता है? फोर्टी थर्ड की सही ऑप्शन आपके पास क्या आ जाएगी? ए आ जाएगी, सेक्रेटरी पोस्ट के द्वारा किया जाता है। अगर पूछा जाए एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल किसके पास है, प्रशासनिक नियंत्रण किसके पास है, तो आपके पास आंसर क्या आ जाएगा? डायरेक्टर जनरल आ जाएगा। लेकिन पूछा जाएगा डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट को किसके द्वारा हेड किया जाता है, तो आंसर आपके पास क्या आ जाएगा? सेक्रेटरी पोस्ट आ जाएगा। The administrative jurisdiction of Yanam, part of Puducherry, comes under which postal circle? Yanam जो कि पुडुचेरी का हिस्सा है, यानी कि पौंडीचेरी का हिस्सा है, इसका प्रशासनिक अधिकार क्षेत्र किस पोस्टल सर्कल के अंतर्गत आता है? करेक्ट आंसर आपके पास ए आ जाएगा। अब इसको आपने याद रखना है, यनम जो है वो पौंडीचेरी का हिस्सा है, यानी कि इसके अकॉर्डिंग ये किसके अंडर आना चाहिए? टीपी, जैसे मैंने अभी बताया, तमिलनाडु पोस्टल सर्कल के अंडर आना चाहिए। लेकिन यनम जो है वो आंध्र प्रदेश पोस्टल सर्कल के अंतर्गत आता है, हालांकि ये पौंडीचेरी का हिस्सा है, तो इसको आपने अच्छे से याद रख लेना है। ए ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी। Where is the headquarter of Andhra Pradesh postal circle? Andhra Pradesh डाक सर्कल का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? करेक्ट आंसर आपके पास बी आ जाएगा, विजयवाड़ा में। The administrative jurisdiction of Andhra Pradesh postal circle is, Andhra Pradesh का जो प्रशासनिक अधिकार क्षेत्र है वो क्या है, यानी कि आंध्र प्रदेश जो पोस्टल सर्कल है उसमें क्या क्या आता है। तो इसमें एक आंध्र प्रदेश आ जाएगा, दूसरा जैसे अभी हमने किया इसमें यनम भी आता है, यनम जो है पौंडीचेरी का हिस्सा है, यानी कि यनम जो है वो पौंडीचेरी पौंडीचेरी जो आपके पास है उसका हिस्सा है, ठीक है, केंद्र शासित प्रदेश का हिस्सा है, लेकिन ये किसके अंडर आता है? आंध्र प्रदेश पोस्टल सर्कल के अंडर आता है। Where is the headquarter of Assam postal circle? Assam postal circle का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? करेक्ट आंसर आपके पास क्या आ जाएगा? सी आ जाएगा, गुवाहाटी में स्थित है। Mahe part of Puducherry comes under which postal circle? उसके बाद माहे, ये भी पौंडीचेरी का हिस्सा है, ठीक है। माहे क्या है? पौंडीचेरी का हिस्सा है, डिस्ट्रिक्ट ऑफ पौंडीचेरी है, लेकिन ये किस डाक सर्कल के अंतर्गत आता है? तो 48 की डी ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी। तो इसमें याद रखना माहे जो है वो केरला पोस्टल सर्कल में आता है और आपके पास यहाँ पे माहे जो है वो पौंडीचेरी का हिस्सा है। क्या हिस्सा पौंडीचेरी का है, लेकिन किस डाक सर्कल के अंतर्गत आता है? केरला डाक सर्कल के अंतर्गत आता है। Which of the following not comes under the administrative jurisdiction of North Eastern Postal Circle? निम्नलिखित में से कौन सा उत्तर पूर्वी डाक सर्कल के प्रशासनिक अधिकार क्षेत्र में नहीं आता है? तो जैसे मैंने आपको बताया कि आपके पास नॉर्थ ईस्ट पोस्टल सर्कल में छह राज्य आते हैं। कैसे याद रखने हैं? Triple M A T N, Manipur, Meghalaya, Mizoram, Arunachal Pradesh, Tripura और नागालैंड। तो इसमें हमें बताना, देखिए मणिपुर आ गया, त्रिपुरा आ गया, अरुणाचल प्रदेश आ जाएगा, लेकिन तेलंगाना नहीं आएगा। टी से क्या आ जाएगा? त्रिपुरा, त्रिपुरा होगा, तेलंगाना नहीं होगा। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगी। The administrative jurisdiction of Maharashtra postal circle is, Maharashtra डाक सर्कल का प्रशासनिक अधिकार क्षेत्र क्या है? तो इसको कैसे आपने याद रखना है? जी एम से याद रखना है, जी से गोवा, एम से महाराष्ट्र। फिफ्टियथ की कौन सी ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी आपके पास? सी ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी। Who is the head of R M S divisions? R M S डिवीजनों का प्रमुख कौन होता है? जैसे मैंने आपको बताया, सबसे पहले क्या आ जाएगा आपके पास? सर्किल आ जाएगा, सर्किल प्रमुख होता है सी पी एम जी। फिर उसके आगे क्या होते हैं? इसके रीजन होते हैं जिनका हेड होता है पी एम जी यानी कि पोस्ट मास्टर जनरल। फिर आगे जो रीजन्स होते हैं उसमें क्या होते हैं? डिविजन्स होते हैं। डिवीज़न दो तरह के हो जाएंगे, एक पोस्टल डिवीज़न होंगे, दूसरे आरएमएस डिवीज़न होंगे। जो पोस्टल डिवीज़न होते हैं उनका हेड होगा एसएसपी या S senior superintendent of post होगा। वैसे ही जो आरएमएस डिवीजन्स होते हैं, रेलवे मेल सर्विस के मंडल होते हैं, उनका हेड कौन होता है? सुपरिटेंडेंट आरएमएस यानी कि एसआरएम या फिर SSRM, senior superintendent of railway mail service.
Which of the following is also known as base circle? निम्नलिखित में से किसे बेस सर्कल के रूप में भी जाना जाता है? तो हम ये पहले कर चुके हैं। बेस सर्कल जो है किसके लिए है? सेना डाक सेवाओं की डाक संबंधी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए एक सर्कल है जिसे बेस सर्कल कहा जाता है, यानी कि आर्मी पोस्टल सर्विस जो है इसको हम कहेंगे base circle. C option correct आ जाएगी। Who is the chairman of the postal service board? डाक सेवा बोर्ड के अध्यक्ष कौन हैं? 53 की करेक्ट ऑप्शन आपके पास यहाँ आएगी। तो जो secretary of department of post है वही पोस्टल सर्विस। अब इसमें दो चीज़ें आ गई, एक department ऑफ पोस्ट आ गया, दूसरा आपके पास पोस्टल सर्विस बोर्ड आ गया। पोस्टल सर्विस बोर्ड का जो चेयरमैन है और department ऑफ पोस्ट का जो सेक्रेटरी है दोनों सेम है, तो इसको याद रखना है। ये ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी। पोस्टल सर्विस बोर्ड का चेयरमैन department ऑफ पोस्ट का जो सेक्रेटरी है वही होगा। Department of post came into its present form on. डाक विभाग अपने वर्तमान स्वरूप में कब आया था? करेक्ट आंसर सी आ जाएगा 1854 में, 1854 में। Where is a directorate of PLI? PLI का जो निदेशालय है वो कहाँ पर स्थित है? 55 की सही ऑप्शन आपके पास ये आ जाएगी न्यू दिल्ली में। पीएलआई डायरेक्टोरेट अलग चीज़ हो जाएगी, यानी कि पीएलआई का जो निदेशालय है वो कहाँ पे है? न्यू दिल्ली में। और पीएलआई में जो आपके पास हम बात करें डायरेक्टर की, जो पीएलआई का डायरेक्टर है उसका कार्यालय कहाँ पे है, तो वो अलग जगह पे है। वो नेक्स्ट क्वेश्चन में आपके पास पूछा गया है। Where is the director of PLI? PLI के निदेशक कहाँ है, यानी कि निदेशक का कार्यालय कहाँ पर स्थित है? 56 की बी ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी कोलकाता में। अगर पूछा जाए निदेशालय कहाँ पे है तो आंसर क्या आ जाएगा? न्यू दिल्ली आ जाएगा। How many base circles are in India? Bharat में कितने बेस सर्कल हैं? 57 की सी ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी। एक बेस सर्कल है, लेकिन याद रखना आर्मी पोस्ट ऑफिसेस दो हैं। अगर पूछा जाए how many army post offices तो क्या आंसर आ जाएगा? दो। कौन कौन से हैं? वन सी वी पी ओ और टू सी वी पी ओ, लेकिन बेस सर्कल जो है वो एक ही है। What is the full form of R A K N P A? R A K N P A की फुल फॉर्म क्या हो जाएगी? करेक्ट आंसर आपके पास डी आ जाएगा, Rafi Ahmed Kidwai national postal academy. But is the full form of C E P T? C E P T की फुल फॉर्म क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर भी डी आ जाएगा, centre for excellence in postal technology.
Which of the following are six states comes under North East Postal Circle? तो ये मैं तीन चार बार आपको बता चुका हूँ कि छह राज्य जो उत्तर पूर्वी डाक सर्कल के अंतर्गत आते हैं वो कौन कौन से हैं? मणिपुर है, मेघालय, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश, त्रिपुरा और नागालैंड। और यहाँ पे याद रख लेना किस तरह से triple M A T N, ठीक है, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश, त्रिपुरा और एन आएगा, ठीक है, A T N Nagaland. Who handles all the matters relating to administration and operations of the Department of Post? डाक विभाग के प्रशासन और संचालन से संबंधित सभी मामलों को कौन संभालता है? 61 की करेक्ट ऑप्शन आपके पास क्या आ जाएगी? सी आ जाएगी, डायरेक्टर जनरल, यानी कि महानिदेशक डाक, डाक विभाग के प्रशासन और संचालन के सभी मामलों को देखेगा। What is the pin code of one C V P O and where it is located? One C V P O का पिन कोड क्या है और ये कहाँ पर स्थित है? तो जैसे हमने बात किया कि एक बेस सर्कल है लेकिन उसमें आर्मी पोस्ट ऑफिस दो आते हैं। एक आर्मी पोस्ट ऑफिस है one C V P O, C की सी वी पी ओ की फुल फॉर्म होगी सेंट्रल बेस पोस्ट ऑफिस। दूसरा हम बात करेंगे टू सी वी पी ओ के बारे में, लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन में वन सी वी पी ओ के बारे में पूछा है कि इसका पिन कोड क्या है और ये कहाँ पर स्थित है। तो वन सी वी पी ओ जो है वो न्यू दिल्ली में स्थित है और इसको हम क्या कहते हैं, फिफ्टी सिक्स ए पी ओ भी कहते हैं, फिफ्टी सिक्स आर्मी पोस्ट ऑफिस भी कहते हैं। तो सिक्सटी टू की सही ऑप्शन आपके पास सी आ जाएगी। इसका पिन कोड है nine triple zero five six और ये कहाँ पर स्थित है, न्यू दिल्ली में स्थित है। What is the pin code of two C V P O and where it is located? Two C V P O का पिन कोड क्या है और ये कहाँ पर स्थित है? करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? तो टू सी वी पी ओ जो है ठीक है कोलकाता में स्थित है और इसके पिन कोड की बात करें क्या आ जाएगा, तो टू सी वी पी ओ जो है इसके हम सबसे पहले बात करते हैं, इसको कहते हैं ninety nine A P O, ninety nine army post office इसे कहा जाता है, कोलकाता में ये स्थित है और इसका पिन कोड है nine triple zero double nine और ये कोलकाता में स्थित है। करेक्ट आंसर आपके पास बी आ जाएगा। India Post comes under which ministry? भारतीय डाक किस मंत्रालय के अंतर्गत आती है? करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशन, संचार मंत्रालय के अंतर्गत आती है। At present, postal store depots and circle stamp depots are merged and the merged depots are headed by the. वर्तमान में पहले जो आपके पोस्टल स्टोर डिपो होते थे और सर्कल स्टैम्प डिपो होते थे अलग-अलग होते थे, लेकिन अब इनको क्या किया गया, मर्ज कर दिया गया है, इनको आपस में मिला दिया गया है और मिले हुए या विलय किए हुए डिपो जो बनते हैं उनका नेतृत्व किसके द्वारा किया जाता है? करेक्ट आंसर आपके पास बी आ जाएगा।
By the P S group B officer like superintendent, यानी कि postal service group B officer के द्वारा इनका नेतृत्व किया जाता है, जैसे कि इसमें सुपरिटेंडेंट हो गया। How many postal training centres are in India? Bharat में कितने डाक प्रशिक्षण केंद्र हैं? करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा? डी आ जाएगा। यानी कि आपने ध्यान रखना कि आपके सर्कल के लिए जो पोस्टल ट्रेनिंग सेंटर है वो कहाँ पर स्थित है। टोटल जो है भारत में कितने पोस्टल ट्रेनिंग सेंटर हैं? छः पोस्टल ट्रेनिंग सेंटर हैं। डी ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी। आगे चलते हैं, where is postal training centre Vadodara? डाक प्रशिक्षण केंद्र बड़ोदरा कहाँ पे स्थित है? तो मैंने एक लिखा है, लेकिन थ्योरी से आपने छः के छः पोस्टल ट्रेनिंग सेंटर्स को याद कर लेना है। तो बड़ोदरा का जो ट्रेनिंग सेंटर है वो कहाँ पे स्थित है? गुजरात में। यानी कि ये बड़ोदरा पोस्टल ट्रेनिंग सेंटर जो है कहाँ पे स्थित है? गुजरात में। कौन कौन से सर्कल की ट्रेनिंग इसमें होती है थ्योरी में आपको मिल जाएगा। Post office guide part one is related to the post office guide भाग एक किससे संबंधित है? 68 की डी ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी। Rules and regulations relating to inland post. Post office guide भाग एक जो है, जैसे post office guide part two आगे आएगा, पोस्ट फिर उसके बाद वॉल्यूम फाइव है, या उसके बाद हम बात करें वॉल्यूम सेवन है, सिक्स है, तो किस चीज़ से संबंधित है वो पता होने चाहिए। तो post office guide part one जो है वो किस चीज़ से संबंधित है? अंतर्देशीय डाक से संबंधित नियम और विनियमों से संबंधित है। डी ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी। Who is the ex officio chairman of the postal service board? डाक सेवा बोर्ड का पदेन अध्यक्ष कौन होता है? 69 की सी ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी, secretary of department of post, डाक विभाग के सचिव होते हैं। Clause one of the post office guide part one deals with which of the following? Post office guide भाग एक का खंड एक निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? करेक्ट आंसर क्या आएगा? डी आ जाएगा। तो क्लोज नंबर वन जिसके बारे में आज हम कर रहे हैं क्या है? कंट्रोल के बारे में, कि कंट्रोल जो वो कैसे किया जाता है, कौन क्या चीज़ देखता है विभाग में, उन सारी चीज़ों के बारे में पोस्ट ऑफिस गाइड पार्ट वन है, जिसको कहते हैं कंट्रोल या नियंत्रण। Who is the controller of the postal services in the department of post? डाक विभाग में डाक सेवाओं का नियंत्रक कौन है? सेवेंटी फर्स्ट की करेक्ट ऑप्शन क्या आ जाएगी? बी आ जाएगी, डायरेक्टर जनरल है, महानिदेशक डाक है। ये प्रशासन और नियंत्रण से संबंधित या संचालन से संबंधित सभी मामलों को देखता है। Who is the head of operations in India post? भारतीय डाक में संचालन प्रमुख कौन है? 72 की करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर भी बी हो जाएगी, डायरेक्टर जनरल। ये क्या हुआ है? एडमिनिस्ट्रेटिव और प्रशासन संचालन से संबंधित सभी मामलों को देखता है।
Which of the following is the chairman of the postal service board? निम्नलिखित में से कौन डाक सेवा बोर्ड का अध्यक्ष है? 73 की सही ऑप्शन क्या आ जाएगी? Secretary of department of post, यानी कि डाक विभाग का जो सचिव है वही पोस्टल सर्विस बोर्ड का चेयरमैन भी होता है। Who is the chairman of the Postal Services Staff Welfare Board? डाक सेवा कर्मचारी कल्याण बोर्ड के अध्यक्ष कौन हैं? 74 की करेक्ट ऑप्शन आपके पास क्या आ जाएगी? डी आ जाएगी, minister of communications and information technology, संचार एवं आईटी मंत्री जो है डाक सेवा कर्मचारी कल्याण बोर्ड के अध्यक्ष हैं। Who is the executive vice chairman of the Postal Services Staff Welfare Board? डाक सेवा कर्मचारी कल्याण बोर्ड के कार्यकारी उपाध्यक्ष कौन है? 75 की ए ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी। ठीक है, अगर हम बात करें चेयरमैन की तो चेयरमैन हो जाएगा minister of communications and IT, और अगर हम एग्जीक्यूटिव वाइस चेयरमैन की बात करें तो वो आ जाएगा secretary DOP. Which of the following has the objective to promote, develop, organize and exercise overall control in respect of staff, humanities and welfare institutions, sports, athletics and cultural activities? निम्नलिखित में से किसका उद्देश्य कर्मचारी, मानविकी और कल्याण संस्थानों, खेल, एथलेटिक्स और सांस्कृतिक गतिविधियों के संबंध में समग्र नियंत्रण को बढ़ावा देना, विकसित करना, व्यवस्थित करना और अभ्यास करना है। 76 की करेक्ट ऑप्शन क्या आ जाएगी आपके पास? सी आ जाएगी, postal services staff welfare board. C option, इसका उद्देश्य ये वाला है जो यहाँ पे क्वेश्चन में पूछा गया है। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, हालांकि हर बार नहीं पूछे जाते हैं, लेकिन कुछ एक सर्कल्स के क्वेश्चन पेपर्स में पूछे गए हैं। ये मैं समझना अपनी मर्जी से करवा रहा हूँ। अगर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स आपने अच्छे से किए हैं तो वहाँ पे पूछा गया है कि कौन आपका चेयरमैन है postal services staff welfare board का, या एग्जीक्यूटिव वाइस चेयरमैन कौन है, पूछा जाता है ऑपरेशंस किसके अंडर आते हैं, एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल किसके पास है, ये सारी चीज़ें बार बार पूछी गई हैं। और कुछ चीज़ें जो है बार बार नहीं पूछी गई हैं, लेकिन कभी कभार ना वो आपके पास क्वेश्चन पेपर्स में आई हुई हैं, यानी कि अब जो है वो आते हैं इस तरह के क्वेश्चन भी और पूछे जाते हैं, क्योंकि कंपटीशन इतना ज़्यादा रिपीटेड क्वेश्चंस हैं तो कुछ एक क्वेश्चन इस तरह के भी पूछे जाते हैं और ये क्वेश्चन आपको अच्छे मार्क्स दिलाने में मदद करते हैं, तो अच्छे से इनको भी याद करना है। Who is the chairman of the Postal Sports Board? डाक खेल बोर्ड के अध्यक्ष कौन है? 77 की करेक्ट ऑप्शन क्या आ जाएगी? ए आ जाएगी, सेक्रेटरी डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट है। तो इसमें याद रखना postal services staff welfare board, इसके चेयरमैन की बात करें तो कौन आ जाएगा? Minister of communication and IT. Executive vice chairman की बात करें सेक्रेटरी डिपार्टमेंट पोस्ट आ जाएगा। लेकिन बात करें पोस्टल स्पोर्ट्स बोर्ड का चेयरमैन कौन होता है तो वो secretary of department of post आ जाएगा।
Who is the vice chairman of postal sports board? Postal sports board के जो उपाध्यक्ष हैं वो कौन है? 78 की करेक्ट ऑप्शन आपके पास डी आ जाएगी। मेंबर डेवलपमेंट यानी कि विकास के जो सदस्य हैं वो इसके वाइस चेयरमैन होंगे। Who heads the parcel directorate? Parcel निदेशालय का प्रमुख कौन है? 79 की डी ऑप्शन आपके पास करेक्ट आ जाएगी। चीफ जनरल मैनेजर, मुख्य महाप्रबंधक होता है। Each postal region in the postal circle is divided into which of the following? डाक सर्कल में प्रत्येक डाक क्षेत्र को निम्नलिखित में से किसमें विभाजित किया हुआ है? तो जैसे मैंने बताया सबसे पहले पोस्टल सर्कल आते हैं, फिर उसके आगे आपके पास पोस्टल रीजन्स आ जाएंगे। पोस्टल डिविजन्स को आगे पोस्टल डिविजन्स में डिवाइड किया जाता है, जिसमें पोस्टल डिवीज़न भी होते हैं और आरएमएस डिवीज़न भी होते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा? पोस्टल डिविजन्स और आरएमएस डिविजन्स दोनों में बांटा जाता है। डी ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी। The pin code of the army post office starts with. Army post office का पिन कोड किससे शुरू होता है? जैसे हम वन सी वी पी ओ की बात करें तो इसका पिन कोड क्या है आपके पास? Nine triple zero five six है। उसी तरह से टू सी वी पी ओ की बात करें nine triple zero double nine है। यानी कि किस, किस, अ, लैट वर्ड, किस आप कह सकते हैं नंबर से पिन कोड शुरू हो रहा है, तो करेक्ट आंसर डी आ जाएगा, 9 से शुरू होता है। आगे चलते हैं, Laccadive Island union territory comes under the jurisdiction of which postal circle. अब ये 2023 के क्वेश्चन पेपर्स में आया हुआ क्वेश्चन है कि लैकाडिव द्वीप समूह केंद्र शासित प्रदेश किस डाक सर्कल के अधिकार क्षेत्र में आता है। तो लक्षद्वीप जो है उसका पुराना नाम ही लैकाडिव है, यानी कि लक्षद्वीप जो है किसके अंडर आता है? के एल याद रखेंगे, केरला सर्कल के अंडर आता है। 82 की करेक्ट ऑप्शन आपके पास सी आ जाएगी। सीनियर सुपरिटेंडेंट और सुपरिटेंडेंट ऑफ पोस्ट ऑफिस, फिर आगे फिल इन दी ब्लैंक है, the working of all the post offices under their jurisdiction. डाकघरों के वरिष्ठ अधीक्षक या अधीक्षक अपने अधिकार क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले सभी डाकघरों का कामकाज क्या करते हैं? डायरेक्टली कंट्रोल करते हैं। 83 की ए ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी, सीधे नियंत्रित करते हैं। अब यहाँ पे इस तरह के क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं, अभी पूछा हुआ क्वेश्चन है ये। अब यहाँ पे ध्यान देने वाली चीज़ ये है कि क्वेश्चन में क्या है, एक छोटा सा आपके पास फिल इन दी ब्लैंक दे दिया जाएगा, तो इसका मतलब आपको जैसे जैसे डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट में दिया हुआ है थ्योरी लाइन टू लाइन आपको याद करनी है, लाइन टू लाइन आपको ध्यान से पढ़नी है, क्योंकि यहाँ पे क्या पता चलेगा इतनी सी जगह में क्या आएगा। डायरेक्टली कंट्रोल करते हैं, तो इस तरह से आपने पूरी लाइन को अच्छे से ज़रूर कर लेना है। 83 की ए ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी।
Who heads the postal sub divisions, डाक उपमंडलों का प्रमुख कौन होता है? 84 की करेक्ट ऑप्शन क्या आ जाएगी? या तो इंस्पेक्टर पोस्ट होता है या असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट ऑफ पोस्ट होता है। तो 84 की डी ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी, आइदर ए और बी, या तो ए होगा या बी होगा। तो जैसे सर्कल आ गया, फिर उसके आगे क्या आ जाएंगे, उसके रीजन्स आ जाएंगे, फिर उसके आगे क्या आ जाएंगे, डिविजन्स आ जाएंगे। डिविजन्स आगे सब डिविजन्स में बांटे होते हैं। तो सब डिवीज़न का हेड या तो क्या होगा, इंस्पेक्टर पोस्ट होगा या असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट ऑफ पोस्ट होगा। Where is controller of foreign mails in is located, विदेशी मेल का नियंत्रक कहाँ पर स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर आपके पास क्या आ जाएगा, बी आ जाएगा। ठीक है, कहाँ पे स्थित है, मुंबई में स्थित है। तो बी ऑप्शन जो है फिफ्टी एटी फाइव की करेक्ट हो जाएगी। Group A officers of postal services are trained at which place, डाक सेवाओं के ग्रुप ए अधिकारियों को किस स्थान पर प्रशिक्षित किया जाता है? तो 86 की करेक्ट ऑप्शन आपके पास ये आ जाएगी, गाजियाबाद उत्तर प्रदेश में किया जाता है। और यहाँ पे आपके पास हमने अभी किया Rafi Ahmed Kidwai national postal academy है, वहाँ पे इनको ट्रेनिंग दी जाती है। Where is the headquarter of parcel directorate, parcel निदेशालय का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? करेक्ट आंसर आपके पास ये आ जाएगा, चीफ जनरल मैनेजर इसका हेड रहेगा, ए ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी। तो ये थे आज के इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस। लगभग हमने 87 क्वेश्चंस किए हैं और मुझे नहीं लगता ये करने के बाद कोई भी क्वेश्चन ऐसा आपसे ORGANIZATION OF DEPARTMENT में पूछा जाएगा जो यहाँ से आपको देखने को ना मिले। और अगर मान के चलिए आपकी 87 में से 87 क्वेश्चन ठीक हैं, तो अगर इसके अलावा कोई अन्य क्वेश्चन पूछा जाएगा वो भी आपको ज़रूर आता होगा, क्योंकि आपकी तैयारी उस लेवल की है कि आपको वहाँ पे सब कुछ आ जाएगा। तो अगर आप इसी तरह की तैयारी करने के लिए कि आपका कोई भी क्वेश्चन ऐसा ना हो जो ना आता हो, इसी तरह की तैयारी के लिए आप हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं, 8627096166 के ऊपर आप मैसेज कर सकते हैं। ये जो क्वेश्चंस हम कर रहे हैं इसी तरह से हर एक टॉपिक के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की ये बुक है जिसका नाम है क्वेश्चन ओशन बुक। इसी तरह के क्वेश्चन इस बुक में देखने को मिल जाएंगे। जो क्वेश्चन इस बुक में नहीं होंगे, इनके कुछ क्वेश्चंस हम साथ साथ में और ऐड कर रहे हैं जो इंपॉर्टेंट हमें दिखाई दे रहे हैं, तो वो पीडीएफ फॉर्मेट में साथ साथ में आपको शेयर किए जाएंगे। तो इसके लिए आप बुक ले सकते हैं, क्लासेस में भी हमारे साथ जुड़ सकते हैं, क्लासेस में पीडीएफ फॉर्मेट में ही आपको मिल जाएंगे। बाकी और GDS to MTS की बुक भी है, postman की और PA\SA की भी बुक है, क्वेश्चन पेपर्स भी साथ में है, फुली सॉल्व्ड क्वेश्चन पेपर्स हैं। क्लासेस में जुड़ना है या बुक्स आपको चाहिए या इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की बुक आपको चाहिए या पीडीएफ फाइल चाहिए तो आप हमारे साथ WhatsApp पे मैसेज करके जुड़ सकते हैं 8627096166 के ऊपर। धन्यवाद।